खबर बहराइच से है बहराइच में आदम खोर बेडिये ने फिर से हमला किया है बेडिये ने साथ साल के पारस के गले पर पंजा मारा है जिससे बच्चा घाल हुआ है रात में सोते समय आदम खोर बेडिये ने हमला किया बच्चे को अस्पताल में भरती कराया गया घाल बच में लगातार आदम खोर भेड़ी की दहशत जाए और लोग परेशान हो चुके हैं डर के साह में जीने को मजबूर हैं दूसरी तस्वीर आप देख रहें एक बुज़ूर की जिस पर भेड़ी ने अटाक किया है इस वक्त आप देख सकते हैं कि नकाही गाओं का ये बच्चा है जहां पर करीब डेड़ से दो बज़े के करीब इन आदम खोर भेड़ीयों ने इस पर हमला किया इसकी गरदन पर आप देख सकते हैं कि गंभीर रूप से ये घायल हुआ जिसके बाद इसको मासी प्रात्मिक स असकेंद में भर्ती कराया गया हम जब हमला हुआ तो उस वक्त चारपाई पर इसकी माँ भी मौजूद थी उनसे भी हम बात करने की कोशिश करेंगे कितने बज़े की घटना है पूरी बात बताएए कैसे हमला हुआ जैसा कि आपने सुना कि अधिकतर मामलों में गेट ना होने पर सीधे बेडिया जो है वो अंदर गुस रहा है और बचों को टार्गेट कर रहा है बेटा क्या नाम है आपका पारस कैसे ये पूरी घटना हुई बताएए पूरी बात अधिकतर भी अधिकतर मामला हुई भी वूरी जो हुआ इसा कि आपने सुना ये बचा कह रहा है कि इसके घर में गेट नहीं था जिसके चलते देर रात ये भी धिरिया गुसा और उसके बाद इस पर हमला किया क्योंकि इसकी मा इसके साथ सो रही थी तो उन्होंने जब भेडिये को भगाया तब वो जाकर इसे छोड़ कर भागा इसके साथ ही एक सक्स और है जो भेडिये के हमले में गंबी रूप से गायल हुआ है हम उनसे भी बात करने की कोसिश करेंगे और जाने की जानेंगे कि क्या नाम है आपका कहा के रहने वाले हैं बताइए कि कैसे ये पूरा हमला हुआ कितने बज़े की बात है चार बज़े भुर की बात है और हम बत्रुम करने गए वहां से वापस आये चार पाई पर बैठे थे और वो जानवार आया हमको पकड़ लिया पीछे से पकड़ लिया हमको तो कवनी मेर के जिसे सोय होई तो तो माडार लेकिन उसका जब उकर गर्दन जब हमरे आते माया जो लगा कि जब दाबेहन तो छोड़ दिया हमको तो वो आगे के पतला है पीछे के मोट है बार भी है उके बड़े बड़े तो जैसा कि आपने सुना कि आदम खोर बेडिया इस लिबल पर एग्रेशिव है कि जैसे ही लोग रात में दरवाजा खोलते हैं वैसे ही वो पहले से गात लगा कर बैठा हुआ था वहां पर उसने आटेक किया बहराइच में आदम खोर बेडियों ने अब तक 49 लोगों पर अटेक किया है जिसमें 9 लोगों की जान चली गई है 8 बच्चे शामिल हैं घायलों की बात ले तो 30 लोग आदम खोर बेडिये के हमलों में घायल हुए हैं हमारे सवारता ने महसी के प्रात्मिक स्वासिके अदम खोर बेडियों के हमले से लगातार इस पूरे इलाके में दैसत व्याप्त है इस वक्त मैं महसी के प्रात्मिक स्वास्केन में पहुंचा हूँ जहांके प्रभारी इस वक्त डाक्टर आसिस वर्मा साब हमारे साथ महजूद हैं जिसें बात करेंगे सर लगातार बेड सानल हें जिसके प्राइमरी उप्चाद कर दिया गया है और वह खत्रे बाहर है धिना दीखा जाए तो अब safely यह लोगों को यहां पर बहुत ही कर आई इन दोने लोग से जड़ाब्यावग से ग्रशित हैं हमारे पास थे अभी तोटल कीनल तीस लोगों जाएंगे तो जैसा कि आप डाक्टर साब बता रहा हैं आप वो लिश्ट बिख सकते हैं कि यहां पर एक लिश्ट लगाई गई है जिसमें बाकाइदा हर उस सक्स का नाम और एड्रेस का भी जिक्र किया गया है जो आदम खुर भेडियों के हमले से घायल हुए ह इस लिश्ट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब तक 30 लोगों को आफीसियल तोर पर ये भेडिया हमला कर घायल कर चुका है और यही कारण है कि लगातार इस पूरे इलाके में दैसत का महौल है खौफ का महौल है वन भाग की लाख कोसिसों के बावजूद आदम खौर भेडियों को पकड़ा जाए ताकि न सिर्फ इनके हमले कम हो बलकि इस इलाके में व्याप्त दहसत को भी कम किया जा सके अब देखना ये होगा कि वन भाग को आखिर ये सफलता कब मिलती है कैमरमन रवी गुपता की साथ राजी उप्रताप सिंग न्यूजेट कर लिया है और लगातार की प्रयास चल रहा है बहराहिच में आत्मस्चो समीत नौर लोगों की भेडियों ने जान ले ली और चार आदम खोर भेडियों को वनवेभाग की टीम पकड़ भी चुकी है लेकिन अभी कई और भेडियों को पकड़ना बागी है लगातार वन्विभाग को ये चक्मा दे रहे हैं बाराइच में आतंका पर्याय बने इत भेडियों को पकड़ने के लिए वन्विभाग लगातार कोशिस कर रहा है जिसके तैट कल सनिवार को दो बार भेडिये ट्रेस हुए एक बार सुबा के पहर में और दूसरी बार देर सांकु ट्रैक हुए दोनों ही थर्मल रडार में कै कर रहे थे जिसके बाद घेरा बंदी की गई लेकिन दुरबागिवस देर रात यह जो वन्विभाग का ट्रैप था उसमें एक बार फिर चक्मा देकर यह भागने में काम्याब हो गए मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि वन्विभाग ना सिर्फ ड्रोन कैमरों के जरी नि वन्विभाग ने अपना यह आपरेशन शुरू कर दिया है और कोशिस कर रहा है कि इस इलाके में जहां पर इस यहां मैं खड़ा हूं यह गुरुबक्स पुरुवा का इलाका है यहीं पर बीते दिनों कई आदम खुर भेडियों को ट्रैक किया गया था उनको रेस्क्यू क किया गया था ऐसे में आप देख सकते हैं कि वन्विभाग के बड़े ऑफिसर एक बार फिर से यहां पहुंच चुके सर क्या अपडेट है बस अपरेशन शुरू होने वाला है भी कुछ हुआ है तो हमारी पूरी टीम लगने वाली है आगे लगी हुई भी वह हैं दो चार गए उनका मुवमेंट बहुत तेजब तो दीरे दीरे जो ड्रोन की आवाज है उसको आचाने लगे जैसे यह आवाज देखते हैं सुनते हैं उसके बाद वह बहुत लंबी दूरी तेंग करते हैं एक मिनिट एक घंटे में हमको लग रहा है चार-पांच किलो मिटर चले ज दिन में चार लोगों की मौत हो चुकी है पिछले चार दिनों से वन विफाग आदम खोर बाग को पकड़ने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन चला रहा है ड्रोन कैमरों की मदद से बाग की तलाश की जा रही है बाग को पकड़ने के लिए इलाके में चार पिंजरे लगाए है